साथियों, ये लोग कितने ही बड़े चूठे बोलते रहे हैं, और आप देखिए, चुनाव के समय हैं, उन्होंने देश के सामाने नागरी को गुम्रा करने के लिए, जो परचियां बाटी हैं, कि ये देंगे और वो देंगे और टिकना देंगे, फलाना देंगे, दो दिन से मैं देख रहा हूँ, कि कॉंग्रेस के दफ्तरों पर लोग कतार लगा के खड़े हैं, कि ये परचियां, एक लाग रुप्या कोहां हैं, लाओ भई, मांग रहे हैं लोग, यानि आपने जनता जनादन के आखों में कैसा उनको ब्रमित किया, कैसी आख में धूल जो गया, और अब उसको धका मारा जा रहा है, डंडे मारे जा रहा है, वहां से निकाला जा रहा है, अब इस प्रकार का छुनाव, ये अपने आप में, देश के गरीबों का अपमान है, हमारे देश के सामान्य नागरी को का अपमान है, और कभी भी देश ऐसी हरकतों को न भू मुलता है नहीं कभी माप कभी करता है साथ हमारे लिए संतोस की बाद है कि हमें कमिट्मेंट से काम कर रहे हैं दस साल में हमने पचीस करोड गरीबों को गरीबी से बाहर निकाला है रिस्ता है गरीब कल्यान का एक सुरक्षित मजबूत कवच दिया है हमने उसको और उसके अंदर भी एक नए एस्परेशन पाता हुए है कि हाँ अब मुझे गरीब नहीं रहना है और उसके लिए मुझे जो हो सके हैं मैं हर अवसर का फायदा उठाऊंगा तीन करोड गरीबों को घर यह ऐसे कहने का अकड़ा नहीं है जी कितनी महनत पढ़ती है मुझे मालूम है लेकिन हम सफलता पुरवक इसको कर पाए है चार करोड लोगों को दे चुके हैं तीन करोड का हम संकल्प लेकर के आज से आगे बढ़ेंगे यह यह भी हिम्मत है कि चार करोड देने के बाद जिन परिवारों का विस्तार हुआ है जरूरत पड़ी है और राज्यों की भी उसमें इच्छा है तीन करोड नए घर बनाने का संकल्प सत्तर वर्स्के आउसे उपर के व्यक्तियों को नागिलकों को पांच लाख रुपे तक इलाज के लिए मुफ्त इलाज की भवस्ता मुद्रह उद्दा के तहट हमारे नवजवानों को कारोबार के लिए 20 लाग तक करें उनकी बैंक से उनको लोन मिले इसकी ववस्ता यह मैं समयता हूं कि वाइदा हमारे पीसरे कारकाल की गारंटिया सब मैं तो भी बताता नहीं हूं लेकिन इन गयरंटियों के प्रति हम कमिटेड हैं और उसे पूर्ण करने के लिए हम कोई कमी नहीं रखेंगे साथियों गरीब का ससक्तिकर और मिडल क्लास को सुवीधा यह हमारी प्राफ्प्रिक का है क्योंकि मध्यंबर्ग अब इस देश का एक बहुत बड़ा चालक बढ़ भारत की ग्रोस स्टोरी में यह ऐसे ऐसे नए फोर्सिस में देख रहा हूं जो हमारी बहुत बड़ी शक् प्राही और मिडल कास की बचत कैसे बढ़े सेविंग कैसे बचे बने उसके लिए उसके क्वालिटी ओफ लाइफ के लिए हम क्या कर सकते हमारी योजराओं का विस्तार कैसे किया जाए हमारे निती नियमों में बड़लाव कैसे किया जाए उस पर भी हमाने दिवालत दिनों मकाम चाहते हैं साथियों पंचायद से पार्लामेंट तक हमारी नारी शक्ति की सक्रिय भागीदारी यह हमारा कमिट्मेंट है और हमने हमारे पिछले कायरकाल में नारी शक्ति बंदन अधिनियम करके उस बात को हमने आगे बढ़ाया है और वो दिन दूर नहीं होगा जब हमारे सदन में बहुत बड़ी आजाद में हमारी माता है बहने देश का नेतुरत्व करती भी दिखाई देगी इस पूरे चुनाओं में हम सबसे ज़्यादा महिला उमीद्वारों को टिकर देने वाली पार्टी रहे हैं यह अमारा कमिट्ट हमारी महिला सांसदों को जो आशिरवाद देश की जिनता ने दिया है मैं इसके लिए विशेश रुप्षुन का आप खायर वेक्त करता है दुनिया के सामने एक विशेश लेकर करके हम बड़े आगरस से गए हैं और वो है Empowerment of Women, Development of Women इन सारी बातों कुछ हम परिशेट है हमने एक नया सित किया है और हम G20 समीट से भी इसको आगे बढ़ा रहे है Women-led Development एक बार हमारा इस प्रकार का कमिट्मेंट बनता है तो परिवर्तन बिलकुल सामने जराता है साथियों एंडिये का ये कारका बड़े फैसलों का है तेज विकास का है और अब हम समय घवाना नहीं चाहते कि हम पांच नंबर की इकोनामी से तीन नंबर की इकोनामी पर पहुंच रहे हैं और ये खाली पांच और तिन का अंकड़ा नहीं है उसके कारण जो अर्थववस्ता का कद बन जाता है वो सामान ने मानवी कि आशा अकांशाओं को पूरी करने के लिए सरल्टा बढ़ जाती है देश के लिए जो जरूत है वो आराम से पूरी करने का सामर्थ बन जाता है और इसलिए हम उच दिशा में बड़ी कोशिश करके आगे बढ़ना चाहते हैं राज्यों का सहयोग भी उसमें उतना ही महत्वपूर है और भारत के समिधान ने हमसे जिस प्रकार का दिशांदेश किया है को कोपरेटिव फैडरलिजिजम का लेकिन मैंने उसमें आगर रखा है कॉंपेटिटिव कोपरेटिव फैडरलिजम हमारे राज्यों के बीच में भी तंदुर सपर्दा हो राज्यों और केंदर के बीच में भी तंदुर सपर्दा हो हम अच्छा करने की सपर्धा करें और उस दिशा में हम आगे बढ़ना चाते हूं हमने जेखा है जब अब कॉंपेटिटिव कोपरेटिव फैडरलिजम की बात करता हूं आपने जेखा जी ट्वेंटी समीट हम एक जगा पर कर सकते थे हम भी मालाई पहन करके फोटो निकल वा सकते थे लेकिन हिंदुस्तान के अनेक शहरों में दोसों से ज्यादे मिटिंग हुई और दुनिया भरके निती निल्धार जो कहें जी ट्वेंटी देश होगे और बागी भी पांच कि देश इतना बड़ा है तो यह अपनी एक टांकत का परिशे हुआ है हमने कोविड में राज्यों के साथ कोप्रेशन के साथ हमने जिस प्रकार से लड़ाई लड़ी और एक शुत्र में रहकर कि लड़ दल किसी का भी हो सरकार में लेकिन हमने इस काम को किया क्योंकि हमारा कोपरेटिव फेडरलिजम के प्रतिक कमिट्मेंट है एक एसा मोडल है गवर्नांस का जिसमें राज्य भी उतना ही सकरियता से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और दुनिया के लिए जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए गवर्नांस का एक ऐसा मोडल प्रसूत हो रह रहे हैं ताकि हमारे ग्रास्रूट लेवल पर भी जो बीक एरियाद है जहां सुविधाय अभी सामान एवरेज से भी नीचे हैं उसको हम जल्दी से जल्दी उस्टेट की एवरेज तक लाना चाहते हैं देश का रीजन कोई भी क्षेत्र हो सरवांगे इंविकास को लेकर घ हमने बहुत बड़ा हैंने सोचने में भी बड़ाव लाए जब इन पर तो लाई लाए वन्हारे देश में सोचा चलेगा यार बारे एक बार कर लो ना उस साहरे में से बड़ाव नहीं है अब तो अच्छा ही चाहिए बड़ाई ही चाहिए जल्दी से जल्दी पहुंचाने वाला चाहिए सामान ने मानवी के मन को हमने इस तरीदी प्रेडिट में किया है और पुर्शार्थ करके हमने उस दिशा में काम किया है पांच साल में हमें गति-शक्ति अन्य इस प्रकार के प्रेटफॉर्म पर जो काम किया है जो काम 6-6-8 मैंने तक नहीं होता था वो आज 15- जिन में कर सकते हैं सट टेक्नोलोजी का उप्योग करके हम क्याब कर रहे हैं और यह जब होता है तो उसका मून फाइदा देश के नवजवानों के लिए रोजगार के अती अवसर बन जाते हैं उनके लिए जीवन में सिलेक्शन के लिए बहुत बना दाइरह बढ़ जाता है और वो हमें सात्यों आज भारत दुनिया में विश्व के लिए एक नया मैनुफेक्रिन हब के रुप में उभर रहा है और जब हम मैनुफेक्रिन हब कह रहे हैं तब सिर्फ इलेक्रोनिक गूर्ज या सर्विसिस के मैं बात नहीं कर रहा हूँ मैं फूट प्रोसेसिंग में भी आज दुनिया में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और वो भारत के किसानों को बहुत बढ़ी ताकत दे रहे हैं उसी प्रकार से स्पेस हो, आर्टिफिशन इंट्रेस हो, स्टार्ट अप्स की बात हो, स्कील, जॉब, प्रिस्क बात हो, आज भारत बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा, बढ़ रहा है, ये मेरा विश्वास है